Assalamu alaikum dear students. Today we learn the poem Three Little Kittens. Three little kittens lost their mittens and they began to cry. तीन छोटे बिल्ली के बच्चों के हाथों उनके मिटन्स कहीं गुम हो गए। बच्चों, मिटन्स यानी हाथों के दस्ताने यानी हैंड ग्लोव्स। इसीलिए वो बच्चे रोने लगे और रोते रोते वो अपनी माँ के पास पहुँचे और उन्होंने अपनी माँ से कहा, O mother dear, we very much fear, we have lost our mittens. यानी उन्होंने कहा, प्यारे अम्मी, हमें बहुत डर लग रहा है क्योंकि हमारे मिटन्स कहीं गुम हो गए हैं। ये सुनते ही माँ ने गुस्से से कहा, you naughty kittens lost their mittens, then you shall have no pie. शरारती बच्चों, तुमने अपने मिटन्स गुमा दिए हैं, इसलिए अब तुम्हें मैं पाए नहीं दूंगी। बच्चों, पाए एक बहुत ही मज़ेदार खाने की चीज़ होती है जो दूध की मदद से बनती है और आपको पता है कि बिल्लियों को दूध बहुत पसंद होता है, इसलिए जब माँ ने उन्हें पाए देने से इनकार कर दिया तो वो बहुत रोने लगे। अब देखते हैं बच्चों आगे क्या हुआ। Three little kittens found their mittens and they began to cry. इन बिल्ली के बच्चों को उनके मिटन्स मिल गए और वो खुशी-खुशी अपनी माँ के पास पहुँचे। उन्होंने अपनी माँ से कहा, O mother dear, see here, see here, we have found our mittens. बच्चों ने बड़े ही खुशी से अपनी माँ से कहा, प्यारे अम्मी, देखो देखो, हमें हमारे मिटन्स मिल गए हैं। ये सुनकर बिल्ली ने अपने बच्चों को पास बुलाया और कहा, put on your mittens, you silly kittens, and you may have some pie. Now you may taste the pie. यानी माँ ने कहा कि अब तुम तीनों ही ये पाए को बड़े ही मज़े के साथ खा सकते हो। इस तरह से बच्चों तीनों ही किटन्स बहुत खुश हुए और उन्होंने अपनी माँ के बनाए हुए पाए को बड़े ही मज़े से खाया।